रदन टाटा एक ऐसे शक्सियत जिनके जीवन की अगर कुछ बाते भी हम अपने जीवन में उतार लें तो जिन्दकी बदल जाए रदन टाटा सिर्फ उद्योगपती नहीं थे बलके खुद में एक पूरा इंस्टिट्यूशन थे जिनकी नीतिया जिनकी सोच देश को कहां से कहां ले आई रदन टाटा भले ही अब हमारे पीश ना रहे हूँ लेकिन अपने पीछे अपने जीवन का वो अनुभव छोड़ गए है जो सेंकडो पीडियों को लक्ष दे सकता है तो चलिए आपको रदन टाटा के कुछ मूल मंतर बताते हैं जो वो ना सिर्फ अपने जीवन में फॉलो करते रहे बल्कि समय समय पर नई पीड़ी के साथ बाटते भी रहे रदन टाटा केहते थे कॉलिज के बढ़ाई के बाद पांच आखड़े वाली सालरी की मत सूचना एक रात में कोई प्रेशिडेंट नहीं बनता इसके लिए अथग मेहनत करनी पड़ती है तुम्हारी गलती सिर्फ तुम्हारी है, तुम्हारी असफलता सिर्फ तुम्हारी है, किसी को दोश मत दो, अपनी इस गलती से सीखो और आगे बढ़ो, मैं सही फैसला लेने में विश्वास नहीं करता, मैं फैसला लेता हूँ और फिर उन्हें सही साबित कर देता हूँ, लेकिन अगर आप दूर तक जाना चाहते हैं तो साथ साथ चलें। हम सभी के पास समान प्रत्वा नहीं है, लेकिन हम सब के पास समान अवसर हैं अपनी प्रत्वा को विक्सित करने के लिए। अंत में हमें केवल उन अफसरों का अफसोस होता है जिने हमने नहीं भणाया रदन टाटा कहते थे जीवन में उतार चड़ाव हमें आगे भणाने के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि ECG में भी सीधी रेखा का मतलब है कि हम जीवित नहीं